Supreme court के chief justice D Y Chandrachud के ऊपर भ्रष्टाचार के आरोप लगाए जा रहे हैं। उन्हें बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। कहीं न कहीं इसके पीछे एक बड़ी साजिश की भी बात कही जाती है। मोदी सरकार chief justice D Y Chandrachud को बदनाम करना चाहती है, लेकिन क्या chief justice सरकार के इन हमलों के आगे घुटने टेक देंगे, या तो आने वाला वक्त बताएगा। क्या है पूरा मामला, आपको विस्तार से बताते हैं। जस्टिस डी वाई chandrachud नौ नवंबर को bharat के मुख्य न्यायाधीश बनाए गए। कानून मंत्री kirenrijiju ने न्यायपालिका को चेतावनी दी कि वह लक्ष्मण रेखा पार करने की कोशिश न करे। कई बार सुप्रीम कोर्ट के जज को धमकी दे चुके हैं। मुंबई के आर के पठान नाम के एक व्यक्ति ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के यहाँ शिकायत दर्ज की कि जस्टिस chandrachud जब सुप्रीम कोर्ट के जज थे तब उन्होंने एक ऐसे मामले में फैसला सुनाया था जिसमें उनके पुत्र अभिनव chandrachud ने मुंबई हाईकोर्ट में वकालत की थी। पठान का आरोप था कि जस्टिस chandrachud ने वह फैसला सुनाकर अपने बेटे के क्लाइंट की मदद की थी। वकीलों के कई संगठनों ने न्यायाधीश का बचाव किया। बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने जस्टिस chandrachud के समर्थन में बयान जारी किया और कहा, यह शिकायत न्यायपालिका के कामकाज में दखल देने की एक शर्मनाक और दुर्भावनापूर्ण कोशिश है। बयान में कहा गया कि चंद लोग उस शिकायत को वायरल कर रहे हैं जिनमें मुंबई के दो तीन वकील भी शामिल हैं, और यह जानबूझकर तब किया गया जब जस्टिस chandrachud मुख्य न्यायाधीश का पदभार संभाल रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने उस विवादास्पद पत्र के आधार पर दायर एक याचिका को खारिज कर दिया है जिसमें मांग की गई थी कि जस्टिस chandrachud को मुख्य न्यायाधीश का पदभार न संभालने दिया जाए। अगली बात यह है कि दिल्ली हाईकोर्ट ने उस जनहित याचिका को खारिज कर दिया जिसमें जस्टिस chandrachud को मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किए जाने पर रोक लगाने की मांग की गई थी और यह जांच कराने की भी मांग की गई थी कि उनका देशद्रोहियों और नक्सलवादी ईसाई आतंकवादियों के साथ कोई संबंध तो नहीं है। हाईकोर्ट ने इस याचिका को प्रचार पाने की कोशिश बताकर खारिज कर दिया। कानून की डिग्री रखने वाले मगर कानूनी मामलों का कोई अनुभव न रखने वाले एक मंत्री पंद्रह महीने पहले इस मंत्रालय का जिम्मा संभालते हैं। सुप्रीम कोर्ट के जजों पर हमला बोलना शुरू कर देते हैं। अगली बात, जिसने chief justice chandrachud पर आरोप लगाए थे, उसे बार काउंसिल के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने एक न्यायाधीश के खिलाफ झूठा मुकदमा दायर करने के लिए तीन माह की कैद की सजा दी थी। इससे पहले जस्टिस रंजन गोगोई पर जब सुप्रीम कोर्ट के एक कर्मचारी ने यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया था, तब उन्होंने कहा था कि इसके पीछे कोई बड़ी, बहुत बड़ी ताकत हो सकती है। उनका इशारा pmmodi के कार्यालय की तरफ था। नए मुख्य न्यायाधीश जस्टिस chandrachud को अभी-अभी अग्नि परीक्षा देनी पड़ी है, क्योंकि कुछ लोग उन पर बेईमानी का आरोप लगाकर उन पर निशाना साध रहे थे। लेकिन अभी एक बड़ी चुनौती उनका इंतजार कर रही है, क्योंकि देश के कानून मंत्री सरकार के उस इरादे का संकेत दे रहे हैं कि supreme court हाई कोर्ट में अपने मनमर्जी के जजों को बैठाना चाहते हैं।